दोस्तों, Delhi Polytechnic की फॉर्म फिल हो रहे हैं तीन अगस्त 2020 से ही और लास्ट डेट है तीन सितंबर 2020। वेबसाइट पे काफ़ी सारे अपडेट आ चुके हैं पहले से भी और कुछ नए अपडेट भी आए हैं, जैसे कि फॉर्म फिल करते वक्त एक नई चीज़ ऐड कर दी गई है, हैंड रिटन अंडरटेकिंग। तो ये हैंड रिटन अंडरटेकिंग भी आपको अपलोड करनी है और इसे अपलोड कैसे करना है, सबसे पहले तो इस फॉर्म को डाउनलोड करना है। इसमें तीन चार बॉक्सेज उसे फिल करना है, फिल इन द बॉक्स के टाइप में दे रखा है, उसे फिल करके फिर स्कैन करके दोबारा अपलोड करना है इसका पीडीएफ बना के, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, इसको कैसे फिल करना है मैं बता देता हूँ, कई लोगों को डाउट हो रहा है तो। और बाकी जो भी आपको जित-, जितने भी डिटेल चाहिए सारी चीज़ें वेबसाइट पे है। आप देखो यहाँ इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हो कि आप कौन से ट्रेड, कौन से ग्रुप के लिए, group A B C D कौन से ग्रुप के लिए एलिजिबल हो, कौन से डॉक्यूमेंट्स फॉर्म फिल करते वक्त अपलोड करने हैं, उसकी डिटेल यहाँ मिल जाएगी आपको। और जो मैंने पिछले वीडियोज़ में भी बताया है, कई लोग वीडियो देखते नहीं, बीस पच्चीस मिनट की वीडियो होती है और उस वीडियो में एक मिनट दो मिनट देखने के बाद बस कमेंट करना शुरू कर देंगे, जबकि वीडियो में सारी डिटेल होती है। कौन से कॉलेज में कितनी सीट हैं, गवर्नमेंट कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज में, वो सब आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और ग्रुप वाइज कोर्स डिटेल वो यहाँ से चेक कर सकते हैं। फॉर्म फिल करने का प्रोसेस क्या है वो भी यहाँ पे Step by Step बताया गया है कि सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्ट्रेशन में ईमेल आईडी और उसके अलावा और भी कुछ जो डिटेल आपसे पूछी जाएगी वो बता देनी है आपको। मैंने पिछले वीडियो में बताया हुआ कि कैसे फॉर्म फिल होगा, वो आप वहाँ से देख सकते हो। फिर एप्लीकेशन फिलिंग, जिसमें सारी डिटेल आपको फिल करनी है, क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करनी है, अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल, घर का एड्रेस से लेके सब कुछ। फिर अपलोड इमेज, तो कौन-कौन सी इमेज अपलोड करनी है, जैसे उसमें फ़ोटो हो गया या फिर मार्कशीट हो गई टेंथ की, टेंथ का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट में भी बता दिया गया है कि आप टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट और वो जो सर्टिफिकेट है आपके पास टेंथ ट्वेल्थ की वो अपलोड कर सकते हो। ओके, मार्कशीट के लिए तो टेंथ की अगर आपको मिली है तो ठीक है, नहीं मिली है तो आप अभी नेट से डाउनलोड कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, या डिजी लॉकर से वहाँ से डाउनलोड करके। और उसके बाद दो हज़ार बीस वालों का सिर्फ, जिनका, जिन्होंने पहले टेंथ या ट्वेल्थ क्लियर किया हुआ दो हज़ार अठारह उन्नीस कभी भी, उन लोगों के लिए तो ओरिजिनल चाहिए, ओरिजिनल का ही स्कैन करके अपलोड करना है पीडीएफ बना के। लेकिन जिन लोगों ने दो हज़ार बीस में टेंथ या ट्वेल्थ क्लियर की है वो इंटरनेट से डाउनलोड करके भी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन उस पर तीन चार चीज़ें लिखनी है नीचे, मैं बताता हूँ अभी क्या क्या लिखनी है, थोड़ा सा वेट करो अभी आप। डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट की जगह आपको टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है। टेंथ पास आउट का जो सर्टिफिकेट होता है, आजकल तो मार्कशीट के साथ ही मिल जाता है, क्योंकि आजकल कंबाइंड आ रहा है सीबीएसई के द्वारा, अदरवाइज पहले दोनों अलग अलग होते थे, मार्कशीट अलग और सर्टिफिकेट अलग पास करने की, तो वो सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, ठीक है। और अगर आपके पास ये नहीं है तो फिर आप शायद, शायद मुझे एग्जैक्ट तो नहीं पता, लेकिन टेंथ की डेट ऑफ, टेंथ की जो मार्कशीट है उस पर भी डेट ऑफ बर्थ होता है, तो वो अपलोड करोगे तो शायद चल जाएगा। अदरवाइज आप कंफर्म करना हो तो एक बार सीईटी हेल्प डेस्क पे कॉल करके या ईमेल करके कंफर्म करके तभी फॉर्म फिल करना। अच्छा, अच्छा एक बात और भी अच्छी बात है कि आप जिस टाइम फॉर्म फिल करते हो, आपका जैसे फॉर्म कंप्लीट होता है, फॉर्म फिलिंग कंप्लीट होता है, उसके बाद कई बार कुछ मैसेज शो होते रहते हैं कि मतलब डिस्क्रिपें-, डिस्क्रिपेंसी फाउंड या इस तरीके से अजीब से, या कई बार आपके पास मेल आ जाएगा या फिर फ़ोन में मैसेज आ जाता है, तो आप चेक कर ले कि आपके डॉक्यूमेंट्स में कुछ प्रॉब्लम है तो उसे सही कर ले। जैसे कई बार क्लियरिटी सही नहीं होती है, कई बार कोई डॉक्यूमेंट आपने अपलोड गलत कर दिया, तो वो सारी चीज़ें आप एक बार दोबारा देख लें, अपना अपनी मेल आईडी ज़रूर चेक करें फॉर्म फिल करने के बाद, और क्विकली रेस्पॉन्स करें, क्योंकि वो जो टीम है वो टीम भी काफ़ी क्विकली रेस्पॉन्स करी। देखो यहाँ पे लिखा भी आ रहा है कि डॉक्यूमेंट वेरीफाइंग प्रोसेस स्टार्ट्स, मतलब तीन अगस्त से ही इन्होंने डॉक्यूमेंट जो आप अपलोड करते हो, सारे डॉक्यूमेंट नहीं, जैसे caste certificate, OBC, SC, ST certificate, ये सब ये अपलोड नहीं करना, ये सब तो बाद में चाहिए जब एडमिशन होगा ना, लास्ट में सबसे लास्ट जो लास्ट स्टेप है उस लास्ट स्टेप में चाहिए, अभी नहीं चाहिए। वो तो मेरिट आने के बाद काउंसलिंग होगी, चॉइस फिलिंग होगा, उसके बाद जब एडमिशन के लिए आपको बुलाया जाएगा तब जाके होगा डॉक्यूमेंट Verification. और एडमिशन तो ऑनलाइन हो जाएगा, लेकिन डॉक्यूमेंट Verification वो लास्ट में होगा, जो मैंने डेट आपको पहले बताई हुई है, या फिर आप वेबसाइट पर उसकी डिटेल्स भी आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे एडमिशन, ये एडमिशन प्रोसेस में जाके, ठीक है, यहाँ काउंसलिंग प्रोसीजर भी चेक कर सकते हो, या फिर ये डाउनलोड में टेंटेटिव एडमिशन शेड्यूल है, यहाँ पे आप सारी डिटेल लेके करके चेक कर सकते हो कि कब क्या होगा, मेरिट कब आएगी, चॉइस कब फिल करना है, लास्ट में कितने पेमेंट कब करनी होगी, और डॉक्यूमेंट Verification के लिए जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ साथ उसकी फोटोकॉपी ले लेकर कब जानी है। ये अक्टूबर का प्रोसेस है, ठीक है, जो डॉक्यूमेंट Verification लास्ट में होगा। अभी तो सिर्फ कुछ चीज़ें ही, कुछ इमेजेस अपलोड करने हैं और कुछ डॉक्यूमेंट्स, वो यहाँ पे बताई गई डिटेल, या पिछली वीडियो में आप देख लो, वहाँ हमने बता रखी है। ओके, बाकी ग्रुप वाइज डिटेल बता दिया गया कौन से ग्रुप कौन से बेस पे है ये। अगर आप चाहे, मान लो कि आपने टेंथ भी क्लियर कर रखी है और ट्वेल्थ भी क्लियर कर रखी है, टेंथ के लिए भी एलिजिबल है और ट्वेल्थ के लिए भी एलिजिबल, तो एक से ज़्यादा ग्रुप के फॉर्म भी भर सकते हो, लेकिन दोनों के सेपरेट अलग अलग फॉर्म फिल करने होंगे, ठीक है। उसके अलावा और इधर तो कोई डाउट नहीं होगा। ये हिंदी में भी कुछ अपडेट आया हुआ है कि ऑन ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने हेतु दिशा निर्देश, यहाँ पे हिंदी में सारी चीज़ें बताई गई है, आप हिंदी में भी पढ़ सकते हो एक एक चीज़। और इसी में एक नया अपडेट आया है जो आपको मैं बताना चाहता हूँ। अच्छा, लास्ट में डॉक्यूमेंट Verification के समय बिल्कुल एंड में फाइनल एडमिशन के टाइम में कौन से डॉक्यूमेंट्स है उसकी डिटेल आपको यहाँ से मिल जाएगी। अदरवाइज मैंने पिछली वीडियो में बता दिया, वो पिछली वीडियोज भी आप देखा करो, ठीक है। तो जो आप ये लिखा हुआ है ना ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने हेतु दिशा निर्देश, इसमें ओबीसी वालों के लिए एक बहुत बड़ा अपडेट आया हुआ है। क्या, तो मैं दिखाता हूँ सबसे पहले आपको वही, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि अदर बैकवर्ड क्लासेज ओबीसी, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी non creamy layer. Non creamy layer जो होता है कि मतलब ओबीसी तो आपने तीन साल पहले बनवा लिया, लेकिन क्या होता है कि अगर आपको ओबीसी का बेनिफिट चाहिए तो आपको उसके लिए एक नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट बनवाना होता है कि उसमें ये ये वो सर्टिफिकेट ये प्रूव करता है कि आपकी इनकम अभी जितनी गवर्नमेंट ने बता, बता रखी है कि नॉन क्रीमी लेयर के लिए या ओबीसी के लिए आपको अगर एडवांटेज चाहिए ओबीसी का एडवांटेज, तो उस इनकम से कम इनकम होनी चाहिए आपकी फैमिली इनकम। एक कंडीशन जैसे आठ लाख हो गई एक साल की या जो भी है, तो उससे कम होनी चाहिए। तो उसके लिए अगर आपके पास आपका ओबीसी जो है, पहले ये बताया गया था कि एक अगस्त 2019 के बाद का बना होना चाहिए, लेकिन उसे अब चेंज किया गया और अब बोला गया है क्या कि 15 अक्टूबर 2019 के बाद या उस दिन का होना चाहिए। 15 अक्टूबर उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को बना हो तो भी चल जाएगा, या 15 अक्टूबर 2019 के बाद का कभी कभी बना हो तो चल जाएगा। ओबीसी पहले का भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर ओबीसी पुराना भी है, दो साल पहले का भी, तीन साल पहले का भी है, तो आप ओबीसी तो वही रहेगा, बट उसके बेसिस पे आपको जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट में जो भी अथॉरिटी है, एसडीएम ऑफिस या फिर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस, वहाँ से आप क्या करेंगे, उस ओबीसी को लेकर जाएंगे जो आपके पास पहले से आपके अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो भी हैं, आपका बिजली बिल या जो भी है, आधार कार्ड, पहचान पत्र, बैंक डिटेल्स, वो सब आपको लेके जाना पड़ेगा। और वहाँ पे फॉर्म फिल करके आपको नॉन क्रीमी लेयर के लिए फॉर्म फिल करना पड़ेगा और वो अप्लाई करोगे, आपको सात से आठ दिन में बनाकर दे देंगे। और एनसीएल जिसे बोलते हैं हम नॉन क्रीमी लेयर, वो आपको बनकर मिल जाएगा अगर आपका पुराना है तो। और पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस के बाद का बना हुआ है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो चल जाएगा। लेकिन अब एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बाद का नहीं चाहिए, बिल्कुल ध्यान से सुन लेना। जिन लोगों का पहले का है वो रिन्यू करवा लें, रिन्यू हो रहा है। कई जगह थोड़ा बहुत अभी स्टाफ कम चल रहा है कोरोना की वजह से गवर्नमेंट ऑफिस में, बट फिर भी हो जाएगा, आप ट्राई करें, ठीक है। तो पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस, बिल्कुल इसे ध्यान रख लेना, साफ साफ यहाँ मेंशन किया गया ओबीसी वाले बिल्कुल नहीं तो अगर इससे पहले का होगा तो फिर आपको बाद में आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा और आपको टाइम भी नहीं दिया जाएगा दोबारा फॉर्म जमा कराने का। उसके बाद कुछ और जानकारी, ये अंडरटेकिंग फॉर्म जो मैंने बताया था कि अब डॉक्यूमेंट में ये भी बोला जा रहा है अपलोड करने के लिए अंडर हैंड रिटन अंडरटेकिंग, तो वो कैसे फिल करना है वो बता देता हूँ मैं आपको। सबसे पहले यहाँ पे फर्स्ट लाइन में है आपको अपना नाम लिखना है, आपका जो भी नाम है। उसके बाद सेकंड वाले में, सेकंड डैश में आपको अपने फादर का नाम लिखना है। और थर्ड डैश में आपको पूरा एड्रेस, चाहे आप दिल्ली के रहने वाले तो दिल्ली का एड्रेस, बिहार के रहने वाले, यूपी के, झारखंड के, या फिर राजस्थान के, या फिर हरियाणा, पंजाब, कहीं के भी रहने वाले, जहां आप रहते हैं परमानेंट, जो भी आपका रेजिडेंट है, परमानेंट रेजिडेंट, वो एड्रेस लिखना है, ठीक है। जैसा ऐसा नहीं, मान लो कई बार बच्चे क्या करते हैं कि यूपी से या बिहार से या फिर किसी भी अदर स्टेट से दिल्ली में रहने के लिए आ जाते हैं। अब वो दिल्ली में दो चार महीने से रह रहे हैं तो वो दिल्ली का एड्रेस लिखते हैं। तो ऐसा नहीं है, अगर आपने बिहार यूपी से ही टेंथ ट्वेल्थ किया हुआ है तो परमानेंट आपका एड्रेस वहीं का है तो वही एड्रेस आप यहाँ लिखेंगे। अगर आप दिल्ली से ही हैं तो परमानेंट एड्रेस आपका दिल्ली का आएगा यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ मोबाइल नंबर लिखना है, बाकी और कुछ नहीं करना है। ये फॉर्म डाउनलोड करना है और फिर उसमें ये सारा काम करना है जो मैंने बताया आपको। और लास्ट में यहाँ नीचे अपने सिग्नेचर करने हैं, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे गार्डियन, गार्डियन या पेरेंट्स का, यानी या मम्मी या पापा या जो भी आपके गार्डियन है जिसके अंडर में आप रह रहे हैं, जिसके देखभाल देख रेख में, तो उनके यहाँ पे सिग्नेचर और उनका नाम लिखना है। ऊपर सिग्नेचर कर देना, नीचे नाम लिख देना। और यहाँ पे कैंडिडेट यानी आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो ऊपर आपका सिग्नेचर और यहाँ पे उसी के नीचे नाम लिख देना आपको, ठीक है। नाम बिल्कुल क्लियर लिखना, साफ साफ समझ में आना चाहिए। ये अंडरटेकिंग इसलिए ली जाती है कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं या जो भी जानकारी दी है इसमें, अपना नाम अता पता जो भी बताया है, वो सारी चीज़ें सही हैं। अगर कुछ गलत हुआ, कुछ अगर आपने फ्रॉड किया, मतलब कई बार आप देखते हो ना कि फर्जी डॉक्यूमेंट्स या फर्जी डिग्री भी अपलोड कर दी जाती है, तो अगर ऐसे काम में अगर कभी पकड़े गए तो आपके अगेंस्ट लीगल एक्शन लिया जा सकता है, इसलिए अंडरटेकिंग होती है, ठीक है। और उसके बाद और क्या, तो जो मैंने आपको बताया था, ये जो यहाँ वेबसाइट पे दिया गया है कि जिन्होंने टेंथ या ट्वेल्थ 2020 में भी पास किया है तो सबके पास अभी मार्कशीट आई नहीं है, तो उन लोगों के लिए क्या करना है कि उन लोगों को मार्कशीट जो भी आप नेट से डाउनलोड करेंगे उस पर तीन चार चीज़ें नीचे लिख देनी है। देखो यहाँ क्या लिखना है मैं बता देता हूँ। ये लिखा हुआ है कैंडिडेट्स पासिंग टेंथ और twelfth C B S E exam in 2020 are required to provide following information below the internet. Internet downloaded या प्रिंटेड मार्कशीट, जो आपने इंटरनेट से डाउनलोड किया या प्रिंटेड मार्कशीट जो भी है ना आपकी, तो उस पर क्या चीज़ें लिखनी है, ये चार चीज़ें लिखनी है। उसी मार्कशीट वाले पेज पे नीचे में बॉटम में लिख देना आपको। एक तो अपना रोल नंबर लिख देना है, जो भी आपका बोर्ड का रोल नंबर रहा होगा टेंथ क्लास का, वो स्कूल नंबर भी होगा वो लिख देना है, सेंटर नंबर लिख देना है, और admit card admit card ID, वो भी एडमिट कार्ड आईडी भी होती है सीबीएसई मार्कशीट पे सब पे है, मैंने देखा है। और अगर आपको मार्कशीट पे ना मिले तो आपके पास जो उसका एडमिट कार्ड मिला होगा ना एग्जाम देने से पहले, जब आप एग्जाम देने गए होगे तो उससे पहले एडमिट कार्ड इशू होता है टेंथ का, तो वो उस एडमिट कार्ड पर चारों डिटेल मिल जाएगी और वहाँ से आपको ये फिल करना है, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें जो कुछ नई चीज़ें अपडेट हुई हैं वो मैंने आपको बता दी। उसके अलावा इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में जो मैंने आपको बताया था कि टेंटेटिव शेड्यूल जो है वो क्या है कि तीन अगस्त से तीन सितंबर तक 2020 तक रजिस्ट्रेशन होगा, फॉर्म फिल होगा। बारह सितंबर को मेरिट लिस्ट डिक्लेयर होगी कि आपको रैंक कौन सी मिली आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। और उसके बाद online payment of counselling fee, यानी जो अगर आप चाहते हैं कि एडमिशन लेना आगे प्रोसेस यानी आगे आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको उसके बाद रैंक देखने के बाद चौदह तारीख से सोलह तारीख के बीच में काउंसलिंग फ़ी सात सौ रुपये पे करनी पड़ेगी। ये भी ऑनलाइन ही होगा Delhi Polytechnic की वेबसाइट पे। उसके बाद चौदह तारीख से ही सत्रह तारीख तक, सत्रह सितंबर तक, सितंबर में ध्यान से सुन लेना, आपको चॉइस फिल करना पड़ेगा कि आपको कौन कौन सी ट्रेड चाहिए और कौन कौन सी कॉलेज में चाहिए, ठीक है। ये चॉइस कैसे फिल होगा इसको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आने वाले आने वाले टाइम में, ठीक है। इसलिए अभी वेट करो, अभी चॉइस फिल करने का नहीं है। हाँ, कुछ कैंडिडेट कमेंट करते थे कि चॉइस फिल करने का ऑप्शन हमें आ रहा है, वो चॉइस फिल करने का ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, सिर्फ वो कोर्स और ट्रेड दिखा रहा होगा। आप ट्राई करके देखना, चॉइस फिल अभी नहीं होगा। अगर हो रहा हो तो मुझे बता देना, अगर हो जाए किसी का चॉइस फिल तो मुझे भी कमेंट करके बता देना कि हाँ चॉइस फिल हो रहा है, ठीक है। फर्स्ट काउंसलिंग का जो रिजल्ट आएगा यानी प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर जो आएगा वो इक्कीस सितंबर को आएगा चार बजे, और बाईस तारीख से फिर आपको जो फ़ी पे करनी होगी कॉलेज की, जिस भी कॉलेज की जितनी होगी वो आपकी इसी अलॉटमेंट लेटर पे लिखा होगा कि आठ हज़ार रुपये पे करनी है, छः हज़ार पे करनी है, ज़्यादा पे करनी है, उतनी ही आपको पे करनी होगी जितना आपके उस पर लिखा होगा, ठीक है। ये बाईस सितंबर से चौबीस सितंबर तक पे करना होगा, और वो भी टाइम भी ध्यान रखना, इतने बजे तक ही, उसके बाद आप करोगे तो नहीं होगा। अगर आप सीट सीट से संतुष्ट हो जाते हैं तो आपको फ्रीज पे क्लिक कर देना बाईस से पच्चीस सितंबर तक। और फिर अगर आप संतुष्ट नहीं, आप चाहते हैं कि आप सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें तो आपको अपग्रेड पे या फ्लॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा।
ठीक है, आपको पेमेंट जो सात सौ रुपये करनी है वो सिर्फ एक बार करनी है और उसके बाद आप किसी भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सेकंड थर्ड फोर्थ, जब तक आपको सीट से संतुष्टि ना मिले। ठीक है, और फिर भी अगर सीट नहीं मिलती, अगर आपको मान लो आप हर बार ट्राई कर रहे हो, काउंसलिंग कर रहे हो, सात सौ रुपये आपने भर दिए हैं, आपको जो चाहिए वो सीट मिल ही नहीं रही है, आपने एडमिशन लिया ही नहीं है, तो उस केस में लास्ट में अगर सीट बचेगी तो तब आप अक्टूबर में सत्रह अक्टूबर से स्पॉट राउंड शुरू होगा, तब आप स्पॉट राउंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जहाँ पे जो भी सीट बची होगी आपको बुलाया जाएगा, सिर्फ आपको दिखा दिया जाएगा, आपको पहले ही वेबसाइट पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि ये सीट बची हुई है, आप इस दिन आएंगे और आप जब वहाँ जाएंगे आपको दिखा दिया जाएगा इतनी ट्रेड बची हुई है इस, इस कॉलेज में, उसमें से जो आपको चाहिए वो आप एडमिशन ले सकते हो फ़ी जमा करा के। ओके, उसकी डिटेल मैं आपको बाद में बताऊँगा अगर सीट बचेगी तो। बाकी ये सारा काम तो फर्स्ट थर्ड सेकंड जो भी है ना, first second third fourth counselling होने के बाद तेरह अक्टूबर से सत्रह अक्टूबर के बीच में फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको कॉलेजों में जाना पड़ेगा। जिस भी कॉलेज में आपको बुलाया जाएगा, चाहे वो पूसा पॉलिटेक्निक में बुलाया जाए, किसी और पॉलिटेक्निक में बुलाया जाए, चाहे जहाँ भी बुलाया जाएगा, वो सब आपको वेबसाइट पे अपडेट दे दिया जाएगा या आपके अलॉटमेंट लेटर पे लिखा हुआ आ जाएगा। तो उसके लिए आप अभी से टेंशन ना लें, ठीक है। बस अपने डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखें, जो भी ये फ़ोटो का साइज़ या जैसा भी बताया गया है इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में वही रेडी रखें, ठीक है। तो और ये भी ध्यान रखना, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन ज़रूर पढ़ना सब लोग, तभी आपको बहुत सारी नॉलेज मिलेगी, पता सारी चीज़ें चलेंगी। ओके, चलिए अब तो डाउट सारे क्लियर हो गए होंगे उम्मीद करता हूँ। बाकी नेक्स्ट वीडियो में, हाँ, कुछ एक कुछ बच्चे आईटीआई के बारे में पूछते हैं कि आईटीआई वाले कैसे करें अप्लाई। तो आईटीआई वाले को मैं बता दूँ, मैंने मेल किया था, उनका रिप्लाई क्या आया कि अगर रिजल्ट डिक्लेयर है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब रिजल्ट तो एग्जाम तो हुआ नहीं, तो रिजल्ट कहाँ से डिक्लेयर होगा। उसके बाद मैंने उनके पास मेल किया तो अभी तक उनका कोई रिप्लाई नहीं आया है। आप खुद भी उनके पास मेल करो या कॉल करके उनसे पूछो कि क्या कहते हैं वो। और उससे भी ना हो तो आप अपने आईटीआई वालों से बात करो कि जब दिल्ली गवर्नमेंट ने बोल दिया कि एग्ज़ाम होगा नहीं, एग्ज़ाम सारे पोस्टपोन कर दिए गए, हटा दिए गए, एकदम कैंसिल कर दिए गए, तो एग्ज़ाम नहीं होगा तो उस केस में उन्हें जो प्रमोट का सर्टिफिकेट या प्रमोट, प्रमोट जो उन्होंने किया उसकी मार्कशीट कुछ तो डिक्लेयर करनी चाहिए ना। तो वहाँ उनसे, उनसे बोलो आईटीआई वालों से कि जल्दी करें ताकि आप अभी टाइम है तीन सितंबर तक फॉर्म आसानी से आईटीआई वाले बच्चे ही फिल कर सकें। ओके, कोई जल्दी नहीं है। आप ऐसा नहीं कि फॉर्म लास्ट में फिल करोगे तो आपको एडमिशन नहीं मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। फॉर्म आपको तीन सितंबर तक कभी भी फिल करो, आपके मार्क्स होने चाहिए बस, बाकी काफ़ी है। ओके, मार्क्स आपको टोटल मार्क्स में, मैक्सिमम मार्क्स में जो कितने फाइव हंड्रेड फिल करना है टोटल मार्क्स पांच सब्जेक्ट के, तो वो देख लेना आप, वो मैंने आपको बता दिया है, या फिर उसमें वेबसाइट पे भी सब यहाँ लिखा हुआ है, आप यहाँ से देख सकते हो। यहाँ से admission will be purely on merit basis as per norms, norms इस पर क्लिक करोगे तो एक पेज ओपन हो जाएगा। हाँ, ये पेज यहाँ आप देख सकते हो क्या क्या है, किस तरीके से ग्रुप ए के लिए, ग्रुप बी के लिए सारी डिटेल है। इसको आप पढ़ो और इसके अकॉर्डिंग करो। कुछ लोगों को कैंसिल चेक का समझ नहीं आ रहा, तो यार मैं क्या बताऊँ, कैंसिल चेक के लिए बहुत सारे बच्चों के पास चेक बुक नहीं होती है, उनके पेरेंट्स के पास चेक बुक नहीं होती। चेक बुक का कोई खास यूज है नहीं यहाँ पे, आप पेमेंट किसी से भी अकाउंट से करो, चेक बुक कोई से भी लगा सकते हो, ऐसे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, बट दोनों सेम हो तो ज़्यादा बेटर है।
बाकी अगर आपके पास चेक बुक नहीं है तो आप क्या करो, आप किसी भी जान पहचान वाले से, अपने रिलेटिव से, अपने भाई बहन जो भी हो आपका पड़ोसी हो, उसका भी चाहो तो आप लगा सकते हो चेक बुक। चेक बुक में करना क्या, कोई भी एक चेक बुक में से एक चेक, चेक को फाड़ना है, उस पर क्रॉस का सिंबल लगा देना है, कैसा भी क्रॉस, मतलब उसको मतलब आप रिजेक्ट कर रहे हो इस तरीके से। ओके, पेन से क्रॉस का सिंबल जैसे काट देते ना, जैसे आपके एग्जाम में आप क्वेश्चन गलत कर देते हो कैसे काट देते हो, बिल्कुल वैसे काट देना है उसे। और उसके बाद ब्लैंक चेक कुछ भी फिल नहीं करना, उसके फ़ोटो लेके या उसका पीडीएफ जो भी आपको अपलोड करना है उसे क्लिक करके और उसे अपलोड कर देना है, बस इतना ही काम करना। वो इसलिए ताकि अगर बाद में आपको एडमिशन कैंसिल कराना हो, कुछ भी कराना हो, तो आप जो फ़ी पेमेंट करेंगे वो आपको उसी अकाउंट में फ़ी रिफ़ंड मिल जाए, इसलिए। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अकाउंट जो नंबर है ना और चेक नंबर, चेक बुक जिसके भी लगाओगे दोनों सेम हो तो ज़्यादा बेस्ट है, ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो पेमेंट अगर रिफ़ंड लेने में। ठीक है, चलिए बाकी हो सकता है अब तो कोई डाउट ना बचाओ, अगर फिर भी कोई बचाओ तो कमेंट कर देना, और बाकी वीडियो को लाइक करना, दूसरों तक भी शेयर करना, ताकि जो डाउट्स है ओबीसी के बारे में जो अपडेट आया है ये पता चल सके, और आईटीआई वालों के लिए भी जो मैंने बताया है या फिर और भी जो जानकारी दी है वो बाकी लोगों को भी मिल सके।